हलो गाइज अगर आप चैनल पर नई हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल यकिन दवाना ना भूलें तो इसका टॉपिक जो है गाईज वो है पैराग्लाइडिंग के उपर पैराग्लाइडिंग कैसे कब कब और कहां कहां होती है तो गाईज सबसे पहले पैराग्लाइडिंग बात करें तो मनाली तो मनाली एक ऐसी जगह जहां पैराग्लाइडिंग आप दोनों तरह की पैराग ब्रेसे में मिलेंगे वह हाई फ्लाई का थोड़ा हाई रेट होगा लोगा तो अपको दूसरा ऑप्ष्ण जो वो है डोबी का डोबी जो कि कुलू से पंदरा से किलोमेटर है बहाँ पर आपको केवल हाई फ्लाई का ही option है वो यहां पर आपको यही रेट मिलेंगे 2500-3000 के बीच में क्योंकि हाइफ्लाई है तो यहां पर आप ज्यादा उंचे जाकर एडवेंचर कर सकते हो यहां सिर्फ हाइफ्लाई होती है तो यह कुलू से मनाली की तरफ को है तो इसका आप ध्यान रखना गाईज तो लोफ्लाई के लिए आप मनाली में ही जाएं तो जो उप्षन है वो है गड़सा यह आपका बजारा से टर्न करता है यहां और लगवग बिजारा से 8-9 किलोमेटर आगे एक गड़सा टाउन पड़ता है वहां पर आपको यह फ्लाई जन्रेट पर पड़ेगी यह नहीं टूरिजन साइट है यहां पर कुछ रेट अपडाउन हो सकते है आपके तो यहां दोनों तरक की फ्लाई तो नहीं होगी लेकिन यहां पर म मेडियम एक हाई फ्लाई तो लो फ्लाई यहां पर नहीं हो पाएगी तो गाइज अगर पैरा ग्लाइडिंग के वारे में थोड़ी सी और जानेकारी की बात करें तो यह सिर्फ पांच से छे मिनट तक ही आपको करवाई करवाई जाती है तो अगर इस से ज्यादा भी आप क यह नहीं करने चाहिए अगर आप फिर भी इसे करना चाहते हो तो आप थोड़ा सा अंसला रखें इसमें ज्यादा डरने की बात नहीं है यह सब कुछ सेफ चीजे हैं ऐसा कुछ नहीं है काफी ज्यादा ध्यान रखा जाता है इन चीज़ों को करने से पहले तो अगर आप पेराग्लाइडिंग के अडवेंचर से कुलू मनाली घुमने आ रहे हैं तो यह तीन साइट है जहां पर आपको पेराग्लाइडिंग मिलेगी और नई साइटे भी ओपन हो रही है दिरे दिरे उनके बारे में भी हम आगे डिसकस करेंगे तो गाइज अगर आपको वीडिय वीडियो में नेक्स्ट इंफरमेशन के साथ तब तक के लिए बाबाय गाईज